और चले शुरुआत दस पिजे की दस बड़ी खबरों के साथ कर रहे हैं पहली ब्रेकिंग हर्याणा चुनाव पर आज बीजेपी सीजे की दूसरी मीटेंग चुनावी राज्जियों के लिए प्रतियाशियों की आ सकती है लिस्ट विधानसभा चुनावों के मध्यनसर सामाचिक समीकरणों को साधने में जुटी है बीजेपी सूत्रों के वाले से खबर है कि भारे संख्या में मौझूदा विधायकों के टिकेट कट सकते हैं बताय जा रहा है कि सीसी की मीटिंग से पहले आज पीएम मोधी के साथ हाई लेवल मन्थन है दूसरी बड़ी खबर समीधानिक संकट में फसे हरियाड़ा के सीम सैनी ने जल ही कैबनेट मीटिंग बुलाने का फैसला लिया है सूतरों के मुताबिक खबर है कि कैबनेट मीटिंग के दोरान विधान सभा को भंक कर सकती है सरकार जिसे लेकर समीधान विशेशग्य की राय ली जा रही है आगे बढ़ रहे हैं तीसरी ब्रेकिंग के साथ फरुकबाद सुल्तानपूर कांड को लेकर योगी सरकार पर सपा कॉंग्रिस का हमला राहुल गांधी ने योगी सरकार को घेरते वे कहा बीजिपी के राज में नयाय की उमीद करना गुना है और साथ या देखें किस तरह से अकलेश यादव ने भी तंच कसा योपी में प्रश्टा चार अपराद की जुगलबंदी चल रही है आपको बता दे फरुकबाद में हाल ही में दो सहेलियों के शब एक ही फंदे से लटके मिले थे चौधी ब्रेकिंग चमो कश्मीर में आतंकियों को तीन अलग लग जगाहों पर घेरा गया है रज़ौरी कुपुवाडा और पुंच में आतंकियों की तलाश में बड़ा सर्च और प्रिशन वहीं रज़ौरी में दो से तीन आतंकियों को घेरा गया रजोरी के ख्वास इलाके में आतंकियों स्रक्षाबलों के बीच भारी फारिंग हो रही है मही को पुवाडा में भी गुस्पैट की कोशिश कर रहे एक आतंकी समय तीन आतंकियों को ठेर किया गया पार्शवी ब्रेकिंग जूनियर डॉक्टर्स ने चुकराई सिये ममता बैनर्जी की अपील आंदोलन वापस लेने से जूनियर डॉक्टर्स ने इंकार किया है कहा जब तक पीडित डॉक्टर को न्याय नहीं मिलेगा तब तक आंदोलन वापस नहीं लेंगे इस पीच ममता ने चेतावनी जारी कर कहा बंगाल जला तो नौर्थ इस्ट समेट दिल्ली भी महफूज नहीं रहेगी पिछले 20 दिनों से डॉक्टर्स आंदोलन कर रहे हैं चड़ी ब्रेकिंग आज जिस समंदर में हिंदुस्तान की ताकत बढ़ने वाली है नौसेना को मिलेगी परमाडू उर्जा से चलने वाली दूसरी आईनस अरिहंत पंडुबी रक्षा मंत्री राजना सेंग अरिहंत परमाडू पंडुबी नौसेना को सौपेंगे ये परमाडू पंडुबी SSBN आईनस अरिहंत का अपग्रेड़ेड वर्जिन है 3500 किलोमीटर रेंच और बेलिस्टिक मिसाइल से लेस है ये पंडुबी पिछले एक साल से पंडुबी समुन्दरी परिक्षन के दौर से गुजर रही है साथवी ब्रेकिंग यूपी के बहराईच से जहां भेडियों को पकड़ने के लिए वन विभाग की टीम ने डेरा डाला हुआ है आदम खोर भेडियों की तलाश में वन विभाग ने ड्रोन कैमरों को कैमरे भी लगा दिये हैं वन विभाग के ड्रोन कैमरे में कैट 3-4 भेडियों का जुंड दिखा है फुलिस के मताबिक भेडियों के हमले में अब तक आठ लोगों की मौत हो चुकी है जबकि 15 लोग जखमी हुए है आठ वी ब्रेकिंग दिले एंसी आर्वे तेस बारिश के बाद जगा जगा जल भराव कई मुख्ये सडकों पर पानी भरा है जल जमाव की वज़ा से सडकों पर भारी जाम लग गया है दिली के धौला कुआ में गाड़ियों की कतार दिखी दिली के धौवा लग हुआ है आई टियो है मयूर विहार है वेंकर टेश्वर कॉलेज है ये तमाम वो जगा है जहां पर पानी भरा हुआ नजर आ रहा है मौसम विभाग ने दिली एंसियार में भारी बारिश की चेतावनी जारी की थी नौवी ब्रेकिंग गुजरात से जहां कई दिनों से बारिश का कहर देखने को मिल रहा है बारिश की वज़ा से जानगवाने वाले लोगों की संख्या बढ़कर 26 हो गई है लगतार चोथे दिन भी भारी बारिश से हाहकार मचा हुआ है बार प्रभावित लाखों में रेस्क्यू का काम चल रहा है तक्रीवन 17,800 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुचाए गया है वडोधरा में इमारते, सड़के, गाडियां सब पानी में डूबे नसरा रहे है और दस्विफ रेकिंग पटना के पुनपुन में बड़ा हादसा हुआ है पूजा सत्संग सुनने आए लोगों पर दिवार गिर गई चालेस से ज्यादा लोग हादसे का शिकार हुए है और बताए ये जा रही कि अचानक से शिरोवी तेज बारिश के चलते मकान की दिवार गिर गई जिसके बाद चीक पुकार मच गई घायलों से महिला और बच्चे इनकी संख्या जादा बताई जा रही है घायलों को कि अस्पताल में भरती करा गया है